तो बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ जो आज supreme court से आई है। राज्यों में हो रहे बुलडोजर एक्शन पर supreme court ने सख्त टिप्पणी की है। supreme court ने कहा है कि दोषी होने पर भी किसी का घर नहीं गिराया जा सकता। जमीयत उलेमा हिंद ने बुलडोजर एक्शन के जरिए अल्पसंख्यक समुदाय को निशाना बनाने का आरोप लगाया है, जिस पर सुनवाई करते हुए supreme court ने सवाल किया कि किसी के आरोपी होने पर भी उसका घर कैसे गिराया जा सकता है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि इसके लिए कोई सख्त नियम होने चाहिए। कोर्ट ने बुलडोजर एक्शन के संबंध में गाइडलाइंस बनाए जाने के लिए राज्यों को दिशा निर्देश जारी करने की बात कही है। अब इस पूरे मामले की अगली सुनवाई मंगलवार 17 सितंबर को होगी। तो इस बड़ी खबर पर अब सीधा जुड़ते हैं असीम मनचंदा से। तो असीम, बताएं बुलडोजर एक्शन पर supreme court ने क्या कुछ कहा है?
देखिए, पिछले कुछ दिनों में, कुछ महीनों में ऐसी कई सारी घटनाएं हैं जहां पर कि बुलडोजर के जरिए एक्शन लिया गया, जहां पर व्यक्ति किसी और के ऊपर आरोप लगा था या फिर वो अपराधी साबित नहीं भी हुआ था, तब भी बुलडोजर ने वहां पर उनके घरों के ऊपर एक्शन लिया और कार्रवाई की। इसको लेकर के supreme court में याचिका दायर की गई थी। supreme court में कहा गया था कि जो माइनॉरिटीज हैं उनको इसको लेकर के निशाना बनाया जा रहा है, तो इसको लेकर के supreme court में सुनवाई हुई। सरकार ने कहा कि ऐसा नहीं है, हम जो म्युनिसिपल के कानून है उसी का ही पालन करते हैं, जो कि इलीगल घर होते हैं उनके ऊपर ही एक्शन यहाँ पर होता है। लेकिन supreme court ने कहा हमें नहीं लगता कि ऐसा हो रहा है, कहीं ना कहीं इसमें एक्शन लिए जाने की हमको जरूरत लगती है। तो supreme court ने कहा कि हमें इसके लिए कोई ना कोई गाइडलाइन जरूर जारी करेंगे, आप दोनों पक्ष आपस में बैठ करके बातचीत कीजिए और अगली सुनवाई तक हमें बताइए कि इसमें किस तरह की गाइडलाइंस हम लेकर के आ सकते हैं। तो 17 सितंबर को इस मामले की दोबारा से supreme court हियरिंग करेगा, तब supreme court इसको लेकर के यूनिफॉर्म गाइडलाइंस लेकर के आ सकता है कि किस तरह के, क्योंकि खासतौर पर कि supreme court ने कहा कि अगर आरोपी है या दोषी है उस मामले में भी उसका घर नहीं गिराया जा सकता क्योंकि ये कानून के खिलाफ है। तो अगली सुनवाई के बाद supreme court किसी तरह के दिशा निर्देश जारी कर सकता है।
जी असीम, आप हमारे साथ बने रहे, एक और खबर के लिए आपके पास वापस लौटेंगे। चलिए बात कर लेते हैं बाजार की। बाजार में बुल की रिकॉर्ड रैली जारी है। आज के बाजार में भी सेंसेक्स निफ्टी की रिकॉर्ड क्लोजिंग हुई। सेंसेक्स एक सौ चौरानवे पॉइंट चढ़कर बयासी हजार पांच सौ साठ पर बंद हुआ, तो वहीं लगातार तेरहवें दिन बढ़त पर बंद होते हुए निफ्टी ने पच्चीस हजार सात सौ उनासी का रिकॉर्ड स्तर छुआ। हालांकि आज मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में दबाव दिखा, तो वहीं फार्मा, पीएससी, मेटल इंडेक्स भी थोड़े प्रेशर में दिखाई दिए। पर एफएमसीजी, आईटी, तेल गैस की तेजी ने बाजार की रैली बरकरार रखने में मदद की।
इस बाजार में गलतियाँ होने की आशंका ज्यादा है, ये कहना है इकिगाई एसेट मैनेजर के फाउंडर एंड सीईओ पंकज टिबरेवाल का। वहीं इसी के साथ पंकज टिबरेवाल ने यह भी कहा कि शेयर के भाव कंपनियों के नतीजों पर निर्भर है।
इस मार्केट में गलतियाँ होने की संभावना ज्यादा है। एंड uh, अगर मैं तीन भागों को मार्केट में डिवाइड करूँ जिसका हमेशा त्रिवेणी संगम होता है, एक होता है फंडामेंटल, एक होता है फ्लो और एक होता है सेंटिमेंट। फंडामेंटली अगर आप देखें तो जो मार्केट में रैली आई उसे अब हम कोप अप नहीं कर पा रहे हैं और कहीं ना कहीं ये एक चिंता का विषय है। बैंक्स में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम दिख रहा है वो एनआईएम्स मार्जिन्स का दिख रहा है और ये एक बहुत बड़ा कॉनन्ड्रम चल रहा है कि डिपॉजिट ग्रोथ बैंकिंग सिस्टम में क्यों नहीं आ रहा है और लाइबिलिटी साइड में हर बैंक, चाहे वो बड़े हो या छोटे हो, स्ट्रगल कर रहे हैं, जिसके कारण उनकी मार्जिन में प्रेशर है और प्रॉफिटेबिलिटी ओवरऑल नॉर्मलाइज हो रहा है।
कैबिनेट ने किसानों को तोहफा दिया है। आज कैबिनेट ने किसानों से जुड़े आठ प्रस्तावों को मंजूरी दी है। कैबिनेट ने मुंबई से इंदौर रेलवे लाइन बिछाने और गुजरात में एक नया सेमीकंडक्टर प्लांट लगाने को भी हरी झंडी दी है। सूचना एवं प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि 2817 करोड़ रुपए की लागत से सरकार डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन शुरू करने का फैसला लिया है।
Digital agriculture agriculture mission basically जो डीपीआई का स्ट्रक्चर है, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का स्ट्रक्चर है, उसी आधार पे एग्रीकल्चर के लिए इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है। कुछ अच्छे पायलट प्रोजेक्ट्स हुए हैं, बहुत अच्छी सक्सेस मिली है। उसके आधार पे आज डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन 2117, 817, 2817 करोड़ रुपीस की टोटल इन्वेस्टमेंट से ये बनेगा।
तो कैबिनेट के फैसलों को डिटेल से समझते हैं असीम मनचंदा से। तो असीम, बताएँ आज क्या बड़े फैसले हुए हैं कैबिनेट की बैठक में?
देखिए, आज प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में कैबिनेट की बैठक हुई थी। किसानों के ऊपर सबसे बड़े फैसले हमको यहाँ पर आते हुए दिखाई दिए। सात बड़े फैसले लिए गए हैं और इसका पूरा आउटले करीब करीब चौदह हजार करोड़ रुपए का रखा गया है। इसके अंदर खासतौर पर सबसे पहले सरकार ने डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन को हरी झंडी दे दी है। 2817 करोड़ रुपए की लागत से डिजिटल एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर मिशन को लागू किया जाएगा। एग्रीकल्चर को पूरी तरह से जो हम ये कह सकते हैं कि बिग डाटा एआई से लिंक करके बनाने की यहाँ पर तैयारी है। क्रॉप साइंस स्कीम को भी हरी झंडी मिली है, करीबन 3000 करोड़ रुपए की लागत से क्रॉप साइंस स्कीम चलाई जाएगी। 1712 करोड़ रुपए के लागत से लागत से और भी मंजूरियाँ सरकार ने यहाँ दी है। हॉर्टिकल्चर को लेकर के, किसान विज्ञान केंद्रों को लेकर के कैबिनेट ने करीबन सात फैसले लिए जिनको कि आज मंजूरी मिल गई है। इसके अलावा दो और बड़े फैसले सरकार की तरफ से हमको आते हुए देखने को मिले, खासतौर पर कि मुंबई से लेकर के इंदौर के बीच के अंदर एक रेल रेल कनेक्टिविटी बनाई जाएगी। करीबन अठारह हजार करोड़ रुपए की लागत से ये कनेक्टिविटी दी जाएगी और दो हजार अट्ठाईस उनतीस तक ये प्रोजेक्ट बन करके तैयार होगा। एक और सेमीकंडक्टर एसएमटीपी को सरकार ने प्लांट लगाने को हरी झंडी दे दी है। केन्स कंपनी है वो किस गुजरात के सानंद में प्लांट लगाएगी। तैंतीस सौ करोड़ रुपए की लागत से ये प्लांट लगेगा और हर साल जब जब बनकर कर तैयार हो जाएगा तो हर साल करीब साठ लाख चिप्स इसके अंदर से तैयार होंगे। तो ये आज बड़े फैसले कैबिनेट ने लिए।
शुक्रिया असीम इन दोनों खबरों पर हमारे साथ जुड़ने के लिए और विस्तार से जानकारी देने के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे और एक और इंपॉर्टेंट खबर आपको बताते हैं। सरकार 100 परसेंट एथेनॉल पर चलने वाली गाड़ियों को बढ़ावा देगी। आज India bio energy and tech expo में पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि सरकार 2025 तक पेट्रोल में 25 परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग का लक्ष्य हासिल कर लेगी। सरकार ऑटो कंपनियों के साथ मिलकर इस पर काम कर रही है। पेट्रोलियम मंत्री ने एथेनॉल ब्लेंडिंग के बारे में और क्या कुछ कहा है, समझते हैं आलोक प्रियदर्शी से। तो आलोक बताएँ, एथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर सरकार का रोड मैप क्या है?
बिल्कुल, देखिए जो यहाँ पर बायोफ्यूल को लेकर एक कार्यक्रम था उसमें पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने यही कहा कि हमारी कंपनियों से बातचीत चल रही है और हम चाहते हैं कि देश में जो 100 फीसदी एथेनॉल से चलने वाले गाड़ियाँ बने, उनके इंजन्स बने और कई सारी कंपनियाँ जो कि ऑलरेडी 75 परसेंट एटी फाइव परसेंट जो एथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल या डीजल होते डीजल होते हैं उन पे गाड़ियाँ बनाने के और एक्सपोर्ट करती हैं, एक्सपोर्ट के लिए करती हैं, लेकिन क्या वो इंडिया में ऐसी गाड़ियाँ नहीं बना सकती जहाँ पर 100 परसेंट एथेनॉल से गाड़ियाँ चल सकें? तो इस बारे में उनकी बातचीत हुई है और उन्होंने कहा कि हमने 400 ऐसे पेट्रोल पंप रिटेल में देश में खोल दिए हैं जहाँ पर ई हंड्रेड यानी कि 100 परसेंट एथेनॉल वाले जो ब्लेंडेड पेट्रोल मिल रहे हैं। तो ये उनका टारगेट था और उन्होंने ये भी बताया कि जो हमने हमने एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट रखा हुआ है वो 2025 तक ई ट्वेंटी यानी कि 20 परसेंट ब्लेंडिंग वाली का हमने टारगेट अचीव करेंगे, ये हमें उन्हें पूरा विश्वास है। तो कुल मिलाकर एथेनॉल को लेकर सरकार का फोकस साफ है, एथेनॉल ब्लेंडिंग, साथ ही साथ बायोफ्यूल, बायोडीजल और जो तरह तरह के सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल की बात हो रही है उसको सरकार लगातार बढ़ावा दे रही है। और इसे लेकर जो road and transport minister Gadkari, Nitin Gadkari थे, वो भी इस कार्यक्रम में थे शामिल और उन्होंने साफ तौर पे कहा कि टाटा, टोयोटा और जो टीवीएस जैसी कंपनियाँ हैं उन, उन, वो इस तरह के फ्लैक्स फ्यूल बनाने में सक्षम है, वो भी इस फ्लैक्स फ्यूल इंजन के को लेकर तैयार हैं और सिर्फ वो ये चाहते हैं कि जो फ्लैक्स फ्यूल पे जीएसटी की दर है उसको कम किया जाए, 12 परसेंट किया जाए। तो इस तरह की डिमांड चल रही है इंडस्ट्री इंडस्ट्री की तरफ से, सरकार की तरफ से भी, और सरकार का पूरा फोकस एथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर है और खासतौर से 100 परसेंट ब्लेंडिंग की तरफ सरकार आगे बढ़ रही है।
शुक्रिया आलोक इस पूरी जानकारी के लिए। इस साल के आखिर तक आप स्लीपर वंदे भारत का सफर कर पाएंगे। सूत्रों से मिल रही जानकारी के मुताबिक आधुनिक सुविधाओं से लैस स्लीपर वंदे भारत का किराया मौजूदा राजधानी ट्रेन के मुकाबले सात से दस परसेंट ज्यादा हो सकता है। देखिए रिपोर्ट।
बाहर से ये ट्रेन आपको नॉर्मल वंदे भारत जैसी दिखेगी, लेकिन इस ट्रेन के अंदर कमाल का इंटीरियर डिजाइन किया गया है। सबसे बड़ी खासियत है कि यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए इन स्लीपर बर्थ्स को कुशन और कॉम्पैक्ट बनाया गया है। वर्ल्ड क्लास सुविधाओं से लैस इस ट्रेन के फर्स्ट एसी में नहाने के लिए गर्म पानी की व्यवस्था भी होगी। वहीं इस ट्रेन में यूएसबी चार्जिंग पॉइंट और इंटीग्रेटेड रीडिंग लाइट जैसी फैसिलिटीज भी मिलेंगी।
वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज से लैस स्लीपर वंदे भारत ट्रेन को 1000 किलोमीटर से लेकर 1200 किलोमीटर की लंबी दूरी वाले रूट्स के लिए डिजाइन किया गया है। तो प्रोटोटाइप बनकर तैयार है और रेलवे बोर्ड में इस बात पर मंथन किया जा रहा है कि स्लीपर वंदे भारत ट्रेन का किराया कितना तय किया जाना चाहिए। तो सूत्रों से मिल रही एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक इस ट्रेन का किराया मौजूदा राजधानी ट्रेन से सात से दस परसेंट तक ज्यादा तय किया जा सकता है।
आपको बता दें कि स्लीपर वंदे भारत ट्रेन की अधिकतम स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये ट्रेन कवच से भी लैस है। हाल ही में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने स्लीपर वंदे भारत कोच का मुआयना किया और इसके ट्रायल रन शुरू होने की जानकारी दी। अगले 15 से 20 दिन ट्रायल रन जारी रहेगा, फिर कमिश्नर रेलवे सेफ्टी की क्लियरेंस मिलने के बाद स्लीपर वंदे भारत को पटरी पर उतारा जाएगा। दीपाली नंदा, दिल्ली।
दिसंबर में राजस्थान सरकार ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन करेगी। इसके लिए राज्य सरकार अभी से ही तैयारियों में लग गई है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने हमसे एक्सक्लूसिव बातचीत में कहा कि अब तक साढ़े चार लाख करोड़ के एमओयू साइन किए जा चुके हैं।
कई कंपनियों के साथ में लगभग साढ़े चार लाख करोड़ रुपए के एमओयू यहाँ हुआ है।
जी।
इसमें ऊर्जा के क्षेत्र में है,
हम्म।
कुछ ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में है, कुछ सोलर पंप के क्षेत्र में है, विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में ये हुआ है।
बट uh, इसमें से जो आपने सेक्टर्स की बात की है, कंपनीज जो आए हुए हैं जिनसे आपने साइन किए, थोड़े जो बड़े नाम हैं आप हमसे शेयर कर कर पाएंगे?
लगभग आठ कंपनी हमारे आज यहाँ आई हैं और उनके साथ आज हुआ है।
हम्म।
जेएसडब्ल्यू है, अडानी ग्रुप है, है और दो तीन ग्रुप हैं जिनके साथ ये हुआ है, वेदांता है।
जी जी, बढ़िया। और आपने जैसे मेंशन किया था कि सीमेंट है, सोलार भी है जो इन सेक्टर्स, लेकिन आपका फोकस फोकस सेक्टर्स आपके क्या है, जिस जिस सेक्टर्स में ये कौन से सेक्टर्स है जिनमें आपको सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लाना लाना चाहते हो आप?
देखिए, राजस्थान में बहुत बड़ी संभावना है,
हम्म
चाहे सोलर के क्षेत्र में हो, क्योंकि हमारे पास ज़मीन भी है और सूर्य भगवान की कृपा भी है।
जी। जी।
हमारे पास मिनरल्स हैं, तो सीमेंट के क्षेत्र में, अन्य कई क्षेत्रों में संभावनाएं हैं, तो वहाँ पर्यटन के क्षेत्र में भी काफ़ी संभावनाएं हैं, ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में भी काफ़ी संभावना है, तो टेक्सटाइल के क्षेत्र में भी संभावना है।
हम्म और जो कंपनीज आना चाहेंगे, आप गवर्नमेंट के तरफ से फिस्कल इंसेंटिव्स क्या ऑफर कर रहे हो कि राजस्थान एज अ स्टेट काफ़ी अट्रैक्टिव लगे कंपनीज के लिए?
देखिए, उनको हमने कहा है वो हमसे क्या सुविधा चाहते हैं,
हम्म
उनकी हमसे अपेक्षा क्या है,
जी।
पहले हम ये तो उनसे पूछ रहे हैं। और हमने कहा है कि जो एक स्टेट को इन्वेस्टमेंट लाने के लिए जो सुविधाएं देनी चाहिए,
हम्म
हम सोच रहे हैं कि हर कोई भी स्टेट इस तरह की होगी, उससे ज़्यादा हम उनको काम करेंगे। और उनको सबसे बड़ी जो परेशानी होती है वो समय सीमा की होती है।
जी।
और हमने कहा है कि आप जितनी जल्दी चाहोगे उतनी जल्दी हम भी करेंगे।
आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भारी बारिश ने तबाही मचा दी है। दोनों राज्यों में अब तक बारिश की वजह से 24 लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले दो दिनों में हुई तेज बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात हैं। दोनों राज्यों में नदियां उफान पर है। शहरों में सड़कें जलमग्न है, कारें पानी में डूब चुकी हैं। जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। यातायात भी ठप है। कई ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं और चौवन ट्रेनों का रूट बदल दिया गया है। दोनों राज्यों में राहत और बचाव कार्यों के लिए एनडीआरएफ की 26 टीमें तैनात की गई हैं। केंद्र सरकार ने दोनों राज्यों की सरकार से हर संभव मदद पहुंचाने की बातचीत की है। इधर गुजरात में बारिश से थोड़ी राहत मिली थी, लेकिन अब एक बार फिर से मौसम विभाग की तरफ से भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। आईएमडी ने अगले दो दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। कई जिलों में ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी किया जा चुका है।
तो चलिए फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि आपके विधायक अमानतुल्लाह पर गिरी ईडी की गाज। आप देखते रहिए Awaaz Samachar. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। दिल्ली के ओखला से आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। ईडी की टीम अमानतुल्लाह के घर सुबह करीब सात बजे रेड के लिए पहुंची थी। ईडी की टीम ने दिल्ली वक्फ बोर्ड केस में अमानतुल्लाह के घर पर रेड की थी। अमानतुल्लाह पर आय से ज्यादा संपत्ति का आरोप है। हालांकि उन्होंने खुद को बेकसूर बताया है। इसके बाद आम आदमी पार्टी के नेता बीजेपी पर हमलावर हो गए हैं, जबकि बीजेपी ने आम आदमी पार्टियों को पार्टी को भ्रष्टाचारियों की पार्टी बताया है। अमानतुल्लाह खान को ईडी ने इस मामले में करीब दस बार समन भेजे थे, लेकिन वो सिर्फ एक बार ही पूछताछ में शामिल हुए थे। वहीं आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह ने ईडी की इस कार्रवाई को गुंडागर्दी बताया है। उन्होंने कहा कि वो झुकेंगे नहीं, आम आदमी पार्टी लड़ती रहेगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का और उनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी का एक ही मकसद है, आम आदमी पार्टी को खत्म करना। arvind kejriwal को गिरफ्तार किया, सत्रह महीने मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया, मुझे छह महीने जेल में रखा, सत्येंद्र जैन को जेल में रखा है। और जब ठीक चुनाव करीब आ गया तो अमानतुल्लाह को आज पकड़ के जेल में डाल दिया गया, क्योंकि अब जमानत हो रही है एक के बाद एक। और अब arvind kejriwal जी को भी जमानत मिलने वाली है, वो भी बाहर आने वाले हैं, तो कोई ना कोई खबर चाहिए, तो अमानतुल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया। निराधार बेबुनियाद कोई मामला नहीं अमानतुल्लाह के खिलाफ।
नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज आईसी 814 विवादों में घिर गई है। नेटफ्लिक्स के कंटेंट हेड मोनिका शेरगिल को सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने तलब किया है और विवाद पर स्पष्टीकरण मांगा है। उनतीस अगस्त को नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई आईसी 814 सीरीज कंधार विमान हाईजैक पर बेस्ड है और इसे अनुभव सिन्हा ने डायरेक्ट किया है। सीरीज में आतंकवादियों के नाम बदलने पर विवाद खड़ा हुआ है। दरअसल सीरीज में दो आतंकवादियों को मुस्लिम की जगह हिंदुओं के नाम से दिखाया गया है। आतंकियों का कोड नेम भोला और शंकर रखा गया था और अब नेटफ्लिक्स मंत्रालय के सामने अपना पक्ष रखेगा।
उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले के 35 गांवों के लोग आदमखोर भेड़ियों के खौफ में रह रहे हैं। इन गांवों में लोग रात भर जागकर घरों की रखवाली कर रहे हैं। वन विभाग ने अब तक चार भेड़ियों को पकड़ लिया है, लेकिन अब भी दो भेड़ियों ने आतंक मचा रखा है। रविवार देर रात भेड़ियों के हमले में दो साल की बच्ची की मौत हो गई। आदमखोर भेड़िए ने बच्ची पर हमला कर दिया। वन विभाग की घेराबंदी को तोड़कर भेड़िए ने यह हमला किया। अब तक भेड़ियों के हमले से सात बच्चों और महिला की मौत हो चुकी है। राज्य के सीएम योगी ने अफसरों को सतर्कता बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। तो चलिए मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन जाते जाते आपको बताते हैं आज के कंज्यूमर अड्डा के टॉपिक के बारे में, डायबिटीज के बारे में। तो जब बात होती है तो अक्सर लोग टाइप वन और टाइप टू का जिक्र करते हैं, लेकिन क्या आपने टाइप 1.5 डायबिटीज के बारे में सुना है? शायद नहीं। तो क्या है डायबिटीज 1.5 और क्यों हो रही है इसकी चर्चा, देखिए कंज्यूमर अड्डा आज शाम पांच बजकर सत्तावन मिनट पर।